हलो दोस्तों नमस्कार स्वागत आप आप लोग कामा cabinet अज हम बात करयेंके कि यह मैं पावर सप्लाई और तो कड़ लगता है दोस्तों यह होल्ले Johnson कि आप इसका किरोलन विटेंगता है नंट कि अधने का रिपेर कर सकते हैं धोस्तों मात्र यह तो होग्ची से डीटिये स्क्राइब कर सकते हैं एक रिपियर नहीं बनाना चाहिए कि डारेक्ट लगा देना चाहिए इसके बारे में बात करेंगे इस वीडियो में दोस्तों तो उसके लिए दोस्तों आप फुली वीडियो में बने रहें और चलते हैं स्टार्ट करते हैं देखते हैं देखते हैं दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे दोस दोस्तों यह आपको फोल से दोस्तों पचास रुपए से ले करके 55 और 65 तक भी मिल जाता है तो ठीक है और कोई डीस में आपका फ्रीजेश्ट में खराब जाता है तो कोई मेकैनिक इसको लगाता है दोस्तों तो आप से 120 रुपाय से लेंकर जाक कि असका ले लेता है तो ठीक यह मात्रा सचिए 55 रुपाय स्लें करके पचास रुपाय का होल सेल में पढ़ जाता है तो किसमें फायदा आप कुस समझ सकते हैं ऑड़ से ठीक है इसके बाद वजाए दोस्तों तो इसको मेकैनिक 300 रुपए से लेकर के 320 रुपए तक लगाता है दोस्तों ठीक है इसमें भी बहुत अच्छा फायदा है तो इसको भी आप चाहें तो रख सकते हैं अन्यताज दोस्तों जोगर आपका खराब हो जाए डिस में यह जड़ा तर तो हमारे इस प्लब्द नहीं है बढ़िया रेट पे बहुत ज़्यादा जगा पे हम देखे हैं कि 80-90 रुपए तक का बेजते हैं दोस्तों होल सेल में अभी ठीक है ताफ इसको होल सेल में ले करके और बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं जो कहीं बढ़िया मार्केट से उठा ले रहे ह बहुत है तो आप इसका अच्छा लाव उठा सकते हैं और बहुत ही इसमें अच्छा पैसा कमा सकते हैं जोस्तों ठीक है इस पाउर सप्लाई को बेज करके कहीं से आप बढ़िया जगवा से होल सेल में उठाए जहां पर आपको और भी अच्छे रेट पर मिलेगा और आर इस काड़ का भी दोस्तों बहुत च्छा पैसा कमा सकते हैं जोस्तों जो और आप लोग वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें तब तक के लिए नमस्कार धन्नेबाद जहीं